नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. साल का आखिरी सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है 4 दिसंबर 2021 को। और ये ग्रहण हालांकि सूतक काल मान्य नहीं है और तमाम धार्मिक कार्यों पर भी कोई मनाही नहीं रहेगी, लेकिन खासकर जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको बहुत सावधान रहना है। अगर हम धार्मिक मान्यताओं की माने तो किसी भी ग्रहण का सबसे अधिक प्रभाव प्रेग्नेंट महिलाओं पर पड़ने की संभावना होती है और इस समय किए गए कुछ काम माँ और बच्चों दोनों के स्वास्थ्य पर बुरा असर डालता है। तो ऐसे में गर्भवती महिलाओं को विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए जानते हैं वो कौन सा काम है जो आपको भूल कर भी नहीं करना है और क्या जरूर करें। सबसे पहला, आपको खुले आसमान के नीचे ग्रहण काल में नहीं आना है और ग्रहण को नंगी आंखों से किसी को भी नहीं देखना चाहिए, चाहे आप महिलाएं प्रेग्नेंट हैं या फिर बड़े बच्चे बुजुर्ग हैं, कोई भी नहीं देखे, क्योंकि आंखों पर इसका सीधा बुरा असर पड़ता है। और जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको तो ग्रहण के वक्त अपने घर के दरवाजे खिड़की बंद कर लेना चाहिए और आपको भूल कर भी उनकी रोशनी में नहीं आना है। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान घर के बाहर भी नहीं निकलना है, नहीं तो आपके जो अंदर जो शिशु है उनकी स्किन को नुकसान पहुंच सकता है, उनके त्वचा को नुकसान हो सकता है। तो ग्रहण की छाया गर्भस्थ शिशु के लिए अशुभ माना जाता है। सूर्य ग्रहण के समय आप एक पानी वाला नारियल गोद में लेकर आराम से बैठे, सर पर लाल दुपट्टा रखकर और आराम से आप बैठकर नमः शिवाय का जप करें, हनुमान चालीसा पढ़ें, गायत्री मंत्र पढ़ें, क्योंकि ग्रहण के वक्त जो भी मंत्र पढ़ते हैं उसके कई हजार गुना अधिक आपको फल मिलते हैं। लेकिन मोबाइल टेलीविज़न से दूर रहिएगा। जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, गर्भवती महिलाएं हैं, भूल कर भी चाकू, छुरी, कैंची, पिन, यानी जैसे आप कोई भी चीज़ कट करना, सब्जी, अब ये नहीं कि ग्रहण का समय है तो कट करके रख लेते हैं सब्जी, भूल कर भी ऐसा ना करें। पिन, कहीं भी पिन चुभोना, पत्ते तोड़ना, तिनके तोड़ना, ये काम भी ना करें। सुई धागा का प्रयोग या कोई भी नुकीला चीज़ का प्रयोग ना करें। सिलाई वगैरह इस समय मत कीजिएगा। ताला चाबी बंद करना, खोलना, ये सभी काम भी आपके लिए वर्जित हैं। कथाओं के अगर हम माने तो इनका प्रयोग करने से शिशु में विकृति का कारण बन सकता है। तो ग्रहण के समय चाकू, ब्लेड, कैंची जैसी चीज़ों का उपयोग नहीं करना है, पहले से ही हटाकर छिपाकर रख दें। ग्रहण के दौरान जो गर्भवती महिलाएं हैं सिर्फ फल खाएंगी, लिक्विड डाइट पर रहेंगी, लेकिन अपने से काट कर नहीं खाएंगी। कोई काट कर देगा इन्हें, फिर ये खा सकती हैं।
सूर्य ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को सोना नहीं चाहिए, बिल्कुल भी नहीं सोना है। आप फर्श पर, वैसे आप बैठ सकती हैं, लेट सकती हैं, पर नींद में मत सोइएगा। सूर्य ग्रहण के पहले और समाप्त होने के बाद आप स्नान जरूर कर लें। स्नान करने के बाद जितने भी वस्त्र आपने ग्रहण के दौरान पहने हैं वो सभी वस्त्र को धुलने दे दें, क्योंकि दूषित तरंगों का असर आप पर, आपके बच्चों पर नहीं होगा। तो ये तो थी कुछ खास बातें जिसका आपको बहुत सावधानी से पालन करना है। अब गर्भवती महिलाओं के लिए खासकर एक और बात है, इसमें ऊंची आवाज़ में बातें करना, झगड़े लड़ाई करना, ये सभी चीज़ें मनाही है। जितना ज़्यादा संभव हो आप शांत रहने का प्रयास करें, प्रेम से रहें, शांत रहें। ज़ोर ज़ोर से हंसना बोलना भी सही नहीं रहेगा। और 4 दिसंबर को लगने वाला ये जो सूर्य ग्रहण है, तो इसका चूँकि सूर्य ग्रहण का जो सूतक होता है 12 घंटे पहले से ही शुरू हो जाता है, लेकिन इस बार सूतक मान्य नहीं हो रहा है और सूतक के नियम के पालन भी नहीं होंगे। और सूतक काल में जो शुभ कार्य हैं, पूजा पाठ है, भोजन कार्य हैं, वो नहीं किए जाते हैं, लेकिन मान्य नहीं होंगे, इसलिए आप यहाँ पर आपको कोई खास टेंशन नहीं होगी। एक और बात, ग्रहण कब से शुरू होगा और कब समाप्त होगा, ये भी आपके लिए जानना बहुत आवश्यक है, क्योंकि उस समय भले ही आपका भारत में आप हो या ना हो, किसी भी देश में हो, चाहे आपको ग्रहण वहाँ से दिखे या ना दिखे, लेकिन सावधानी और नियम दोनों का पालन हर हाल में आपको करना है। तो 4 दिसंबर को सुबह दस बजकर उनसठ मिनट से ग्रहण शुरू होगा और दोपहर तीन बजकर सात मिनट पर समाप्त होगा। तो ये टाइम टेबल में आपको संभल के रहना है। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।